शास्त्री जी का नाम आते ही हम भारत वाश्यों के मन में एक असीम सद्धा का भाव उमर परता है उनका सौम्य व्यक्तित्वा हर देश वाशी को सदा ही गर्व से भर देता है लाल बादूर सास्त्री जी की अविशेस्ता थी कि बाहर से वे अत्यधिक विनम्र दिखते थी परन्त भीतर से चट्टान की तरह द्रण निष्टे ही थे जय जवान जय किसान का उनका नारा उनके इसी विराध व्यक्तित्व की पहचान है राष्ट के प्रती उनकी निश्वार्त तपस्या का ही प्रतिवल था कि लगवग डेड़ वर्ष के संक्षिप्त कारकार में वे देश के जवानों और किसानों को सभलता के शिखर पर पहुंचने का मंत्र दे गए कहते हैं कि लालबादूर सास्त्री जी खादी के पुराने या कटे-फटे पस्त्रों को भी इसलिस हैज कर रखते थे क्योंकि उसमें किसी का परिश्रम छुपा होता है देश से लगा और देश वाश्यों को प्रेम की अबावना छोटे से कद काठी वाले उस महा मानव के रगरग में रची बसी थी वहीं सास्त्री जी का जीवन हमें विनम्रता और सादगी का संदेश देता है शास्त्री जी का नाम आते ही हम भारत वाश्यों के मन में एक असीम सद्धा का भाव उमर परता है उनका सौम्य व्यक्तित्वा हर देश वाशी को सदा ही गर्व से भर देता है लाल बादूर सास्त्री जी की अविशेस्ता थी कि बाहर से वे अत्यधिक विनम्र दिखते थी परन्त भीतर से चट्टान की तरह द्रण निष्टे ही थे जय जवान जय किसान का उनका नारा उनके इसी विराठ व्यक्तित्व की पहचान है राष्ट के प्रती उनकी निश्वार्त तपस्या का ही प्रतिवल था कि लगवग डेड़ वर्ष के संक्षिप्त कारकार में वे देश के जवानों और किसानों को सभलता के शिखर पर पहुँचने का मंत्र दे गए कहते हैं कि लालबादूर सास्त्री जी खादी के पुराने या कटे-फटे पस्त्रों को भी इसलिस हैज कर रखते थे क्योंकि उसमें किसी का परिश्रम छुपा होता है देश से लगा और देश्वास्यों को प्रेम की अबावना छोटे से कद काठी वाले उस महा मानव के रगरग में रची बसी थी वही सास्त्री जी का जीवन हमें विनम्रता और सादगी का संदेश देता है